आदिवासी भी जिने घिनोना समझते हैं उन तोर तरीकों को आप दंड विधान कहते हैं, तो ऐसे दंड विधान को आग लगा दीजे, अपने न्याय शास्त्र को गंगा में बहा दीजे, अपने शासन को सूली पर चढ़ा दीजे, जिस राज्य की मती भरष्ट है, उसका माह किश्मती जैसा बड़ा नाम, छी, देव सेना, इस महान सामराज्य के बारे में अगर एक और अपशब्द भी निकाला, बड़ी-बड़ी प्रतिमाओं और उंचे-उंचे सिंघासनों से महान सामराज्य नहीं बनता राजमाता, एक विशाल रिदय से बनता है, लगता है व बनता है। हैसा लपत्रस्व उध्रस्ण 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 वास्तव में क्या हुआ था बताओ से तुपदी शेवाले भक्तों से भरा हुआ था महाराज देव सेना भी वहाँ दर्शन के लिए आई हैं, तभी आपके आने का समय हो गया था, तो मैंने उनसे कहा कि वो मुख्य द्वार की जगा दूसरे द्वार से आए बाहु, ये क्या वेभार है, तुम पीडित को धमका रहे हो विनती करने से सच बाहर नहीं आएगा महराज, अपनी हद पार कर रहे हो बाहु बली, एक गर्भवती को बेडियों के साथ खड़ा करके, ये सभा पहले ही अपनी हद पार कर चुकी है मा, चाहे गर्भवती हो या ब्रद, तुम हो या मैं न्याय विधान सब के लिए एक है, जानते भी हो क्या हुआ था, क्या हुआ था देव सेना, शिवाले मैं सभी महिलाओं को एक तरफ बुलाया, अंदर भेजने के भाने वो सब पर हाथ डाल रहा था, मेरे साथ भी वो यही करने वाला था, तो उसकी उंगलिया काट दी, गलत किया देव सेना, औरत पर हाथ डा तरफ यही साम्राचं, उस्मागं, हजेयत, आसूर्य चंद्रतारा, अल्धना, अभी बन्धना, अभी बन्धना सेतुपती दोशी साबित हुआ, उसका सर कट गया, बाहु बली, मान लिया, सेतुपती अपराधी है भी, तो इसका निर्ने किसे करना चाहिए, दंड दने काधिकार किसे होना चाहिए, तुम्हे या महराज को, या फिर तुम खुद को महराज मानते हो, गोद भराई के दिन तुम्हारी पत्नी चाहती थी कि महराज तुम्हे बनना चाहिए, उसकी इच्छा पूरी करने के लिए ही ये दुस्साहस किया तुमने, मा, हो, चेतावनी देने के बावजूद, तुम्हारी पत्नी हमारे सम्विधान को अब शब्द कहती रही, हमारे महा न्याई शास्त्र को कोस्ती रही, उसने शब्दों से हमारा तिरस्कार किया, और तुमने तल्वार से, तुम दोनों ने जो किया, वो है राजद्रो, महा मंत्री, इस महा अपराद का दंड क्या है, बताया जाए. तुम दोनों अभी, इसी क्षण, इसी स्थिती में, ये राजप्रांगण छोड़कर निकल जाओ. एक और आपका विधान है, दूसरी और आपका सिखाया हुआ धर्म, इन दोनों के बीच जो संघर्ष है, उसमें मेरी तल्वार, धर्म की और जुक रही है, मा. पदशिन लिया जाए या भहिश्कार कर दिया जाए, मा हिश्मती के सेवा के लिए, उसकी रक्षा के लिए, मैं हमेशा तयार रहूँगा.